नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, नवरात्रि के पावन पर्व का शुभारंभ अब से बस एक दिन बाद ही होने जा रहा है। पूरे नौ दिनों तक माता दुर्गा की विधिवत पूजा की जाती है और माता से कुशलता की कामना की जाती है। दोस्तों, इस दौरान पंडालों में भी बहुत अधिक भीड़ होती है। लोगों की आस्था का सैलाब उमड़ता है। दोस्तों, माता दुर्गा को समर्पित ये शारदीय नवरात्रि वर्ष के दौरान मनाई जाने वाली चार नवरात्रियों में से सबसे महत्वपूर्ण है। ये त्योहार माँ दुर्गा के नौ अवतारों के लिए है, जिनमें से प्रत्येक की प्रतिदिन पूजा की जाती है। दोस्तों, भारतीय सांस्कृतिक क्षेत्र के अलग-अलग हिस्से में ये त्योहार अलग-अलग कारणों से मनाया जाता है। ये पर्व अश्विन मास की शुक्ल पक्ष प्रतिपदा से प्रारंभ होता है। दोस्तों, इस साल ये सात अक्टूबर से शुरू होकर पंद्रह अक्टूबर तक चलेगा, क्योंकि ये हिंदुओं का बहुत ही एक पवित्र त्योहार है। इसलिए उपवास रखने और माता दुर्गा की प्रार्थना करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। इसलिए दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको नवरात्रि के दौरान पालन करने के कुछ नियम बताने वाले हैं कि हमें नवरात्रि में क्या नहीं करना है और क्या करना है। तो दोस्तों, आपको इन चीजों का खास तौर से ध्यान रखना चाहिए। आइए पहले जान लेते हैं कि हमें नवरात्रि में क्या करना चाहिए और उसके बाद जानेंगे कि हमें नवरात्रि में कौन से काम भूल कर भी नहीं करना चाहिए, अन्यथा माता रानी रुष्ट हो जाती हैं और आप पर भयंकर गरीबी और कंगाली आ सकती है। तो ये सब जानने के लिए आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखना। जानकारी पसंद आए तो एक लाइक भी करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। चलिए अब जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं क्या करें। ये एक बहुत ही पवित्र त्योहार है, इसलिए इस दौरान खास तौर पर स्वच्छता को प्राथमिकता देनी चाहिए। प्रतिदिन स्नान करें, स्वच्छ वस्त्र पहनें और पूजा स्थल को भी साफ करें। पहले दिन प्रतिपदा तिथि कलश स्थापना मुहूर्त के समय और कर्मकांड के अनुसार करनी चाहिए।
दोस्तों, प्रतिदिन दिन में दो बार कलश के सामने घी का दीप जलाएं, दोनों समय आरती और भोग करें। दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, माँ दुर्गा के मंत्रों और भजनों का जाप करें। अगर व्रत करना है तो उसका व्रत करें और कर्म कांडों का पालन करें। सात्विक भोजन ही करें और आत्म संयम में रहें। दोस्तों, नवरात्रि के दौरान चारों ओर पवित्र वातावरण होता है, इसलिए आध्यात्मिक जागृति और तपस्या के साथ साथ आत्म संस्कार के लिए ये सबसे अच्छा समय माना जाता है। दोस्तों, आइए वीडियो में जानते हैं कि वे कौन से काम हैं जो हमें नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं। दोस्तों, पहला पॉइंट, कन्याओं का दिल ना दुखाएं। भारतीय परंपरा में कन्याओं को मां दुर्गा का स्वरूप माना गया है। यही कारण है कि नवरात्रि में कन्या पूजन या कंचका पूजन कर लोग पुण्य की प्राप्ति करते हैं। माना जाता है कि नवरात्रों के दौरान किसी भी कन्या या महिला के प्रति असम्मान का भाव ना आने दें। शास्त्रों में यहाँ तक कहा गया है कि यत्र नार्या स्त्री पूजयन्ति रमन्ते तत्र देवता। किसी भी कन्या का अपमान होने पर माँ दुर्गा नाराज हो सकती हैं। दोस्तों, अगला पॉइंट, घर अकेला ना छोड़ें। यदि आपने घर में कलश स्थापना की है या माता की चौकी या अखंड ज्योति लगा रखी है तो घर खाली ना छोड़ें। यानी घर में किसी ना किसी का होना बहुत ज़रूरी है। साथ ही व्रत के दिनों में दिन में हमें सोना भी नहीं चाहिए। दोस्तों, अगला पॉइंट, कलह से दूर रहें। नवरात्रि के दिनों में बहुत से लोग व्रत में होते हैं, ऐसे में कलह करने से बचना चाहिए, क्योंकि कलह से व्रतधारी की आत्मा को दुख पहुंचता है, जिससे देवी मां रुष्ट हो सकती हैं। ऐसे में कोशिश करें कि हर प्रकार के वाद विवाद से दूर रहें। श्री रामचरितमानस में भी ऐसा कहा गया है, जहां सुमति तहां संपत्ति नाना, जहां कुमति तहां विपत्ति निदाना। लड़ाई झगड़े वाले घर में लक्ष्मी नहीं ठहरती है। दोस्तों, अगला पॉइंट है, धार्मिक बातों में मन लगाएं। माना जाता है कि व्रत करने वालों को नवरात्रि नौ दिनों तक अपना समय फजूल की बातों में ना लगाकर धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करना चाहिए।
इन दिनों दुर्गा चालीसा या दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं। आगे दोस्तों बताया गया है लहसुन प्याज का सेवन ना करें। नवरात्रि के पावन दिनों में सौतिका का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आहार, व्यवहार और विचार में आपको सौतिकता होना जरूरी है, तभी नवरात्रि के व्रत का पूरा लाभ मिल पाएगा। आप इन दिनों प्याज, लहसुन और मांस मदिरा का सेवन ना करें। नवरात्रि के दौरान नौ दिनों तक पूर्ण स्वास्थ्य का आहार लेना चाहिए। दोस्तों अगला पॉइंट और लास्ट पॉइंट है काम वासना पर काबू रखें। नवरात्रि के दिनों में काम भावना पर नियंत्रण रखना अति आवश्यक है। इन दिनों में महिलाओं और पुरुष दोनों को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। माँ की पूजा अर्चना साफ मन से करने से ही माँ प्रसन्न होती है, इसलिए इन दिनों शारीरिक संबंध नहीं बनाने चाहिए। तो दोस्तों ये थे वो कुछ खास काम जो नवरात्रि के दौरान हमें नहीं करना चाहिए। आप सभी को नवरात्रि की बहुत ढेरों सारी शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूँ ये त्योहार आपका बहुत ही अच्छे से गुजरेगा। इसी उम्मीद के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।